रक्षामंत्री राजनात सिंग मंगलवार को तीन दिवसिये डोरे पर रूस के मौस्को पहुँचे यहां वे रूस के रक्षामंत्री जनरल सरगेई शोहिगो के साथ सेहियोग पर आधारत 19 वी भारत रूस सरकारी आयोग की बैठक में हिसालेंगे बताया गया है कि राजनात यहां दोनों देशों के बीच रक्षा उत्पादों की साज़दारी के लिए एग्रीमेंट ओन रेसिप्रूकल लॉजिस्टिक ए आरेलाइज समझोते पर भी चर्चा करेंगे मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक नए समझोते के तहत भारत और रूस एक दूसरे के सैनिये ठकानों को रसद और इधन के जरूरतों के लिए इस्तिमाल कर सकेंगे इससे दोनों देशों के बीच माल ढुलाई और सैनिये ओपरेशन्स में सहयोग बढ़ेगा इससे बड़ा फायदा भारतिये नौ सेना को होगा जो बड़े स्तर पर रूसी मूल के शिप्स का इस्तिमाल करती है समझोते के बाद ये शिप्स सप्लाई और इधन की जरूरतों के लिए रूस के बंदर गाहों का इस्तिमाल कर सकेंगे इनमें आर्कर्टिक महासागर से जुड़े बंगरगा भी शामिल होंगे सार्जा सेनिय अभ्यासों के लिहाज से यह भारत के लिए अहमडील होगी समझोते का लाब भारतिये अर्फोस को भी होगा जो विमानों को रूसी एयर अरबेस भेज सकेगी भारत ऐसा समझोता अमेरिका फ्रांस के साथ कर चुका है इसी साल व्लादिवो श्टोक में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी और रूसी राश्णपती व्लादिपिन के बीछ हुई बैठक में भारत और रूस के बीच ऐसा समझोता तयार करने पर सहमती बनी थी भारत इससे पहले अमेरिका के साथ अगस्त 2016 में लॉजिस्टिक एक्सचेंजे मुईल पर हस्ताक्षर कर चुका है इसके अलावा पिछले साल फ्रांस के साथ भी भारत ने एक ऐसा ही समझवाता किया है रूस के साथ ट्रांस सफर अफ टेक्नोलॉजी पर बात होगी भारत रूस के बीच रक्षा उत्पादों का सहयोग बढ़ाने के लिए राजनात यहां सर्गय इशोईगु के साथ भारत रूस डिफेंज इंडस्ट्री को आपरेशन कॉपरेशन कॉपरेंज का उधगाटन करे प्रांस सर्गदेंगु